हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय गोचर सूर्य और विवाह का रिश्ता, इससे संबंधित है। और आज मैं आपको इस महीने में 16 अगस्त से सूर्य जो है वह गोचर करेगा सिंह राशि पर और वह एक महीने तक रहेगा सिंह राशि पर। अभी वर्तमान में तो कर्क राशि पर चल रहा है, लेकिन 16 अगस्त से 16 सितंबर स्वराशि सिंह राशि का स्वामी सूर्य है और अपनी ही राशि पर वर्ष में एक बार सूर्य आता है, इसी समय में रहता है। लेकिन इस सूर्य के प्रभाव से भी विवाह का योग बनेगा। कैसे बनेगा, आज एक महत्वपूर्ण सूत्र बता रहा हूं। और यह सूत्र यदि आपकी कुंडली में भी लागू हो रहा है तो आप भी अपनी कुंडली खोलें और देख लें, इस स्थिति को समझ लें। तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण स्थिति क्या बन रही है, गोचर गुरु की। जैसा कि मैं पूर्व में बता चुका हूं कि गुरु अभी 14 सितंबर तक कुंभ राशि पर गोचर करेगा और ऐसी स्थिति में क्योंकि सूर्य भी 16 अगस्त से 16 सितंबर तक सिंह राशि पर है, तो 14 सितंबर तक, 16 अगस्त से 14 सितंबर तक गुरु भी है कुंभ राशि पर। अब कुंभ और सिंह का संबंध क्या है? ये दोनों राशियां एक दूसरे से 180 डिग्री दूरी पर है। कुंभ राशि पर यदि गुरु है तो वह सीधा सूर्य को देखेगा, सिंह राशि को देखेगा, और सूर्य सीधा गुरु को देखेगा। तो ऐसा अनुभूत योग अब बनेगा। कब बनेगा? 16 अगस्त से 14 सितंबर के बीच में। और इस समय में जो योग बता रहा हूं, ऐसा योग बनता है, आपकी कुंडली में बन रहा है, तो इस एक महीने में थोड़ा सा प्रयास करें, विवाह का रिश्ता पक्का हो जाएगा। शादी हो न हो, बात पक्की हो जाएगी। अब किनकी होगी, एक विषय तो मैं पहले ही समझा चुका हूं कि यदि गुरु किसी राशि पर चल रहा है तो उससे सातवीं राशि, पांचवी राशि, नौवीं राशि पर शुभ प्रभाव रहता है। वह जानकारी पूर्व में दे चुका हूं कि मिथुन, तुला, कुंभ, सिंह राशि, चार राशि वालों के लिए तो समय 14 सितंबर तक काफ़ी अच्छा है। राशि का संबंध यहाँ पर चंद्र राशि से है, तो जिनकी कुंभ राशि है, मिथुन राशि है, तुला राशि है, सिंह राशि है, इन सभी पर गुरु का प्रभाव है ही। गोचर गुरु का अभी प्रभाव है 14 सितंबर तक। यदि लग्नों की बात करें, लग्न कुंडलियों की बात करें, तो यदि किसी लड़के या लड़की की सिंह लग्न की कुंडली है, कुंभ लग्न की कुंडली है, मेष लग्न की कुंडली है, धनु लग्न की कुंडली है, तो उनके लिए भी 14 सितंबर तक का समय काफ़ी अच्छा रहेगा। गोचर गुरु वहां पर लाभ देगा। लेकिन आज वाला योग थोड़ा सा अलग है। जिन बच्चों का विवाह अभी तक नहीं हुआ है और उनका जन्म 16 अगस्त से लेकर 14 सितंबर के बीच में है, हुआ है, या यो मानकर चलें कि एक तारीख आगे की और ले लेते हैं, 16 सितंबर तक ले लेते हैं, जिनकी कुंडली में कुल मिलाकर सूर्य सिंह राशि पर है, यदि आपका जो लड़का है या लड़की है उनकी कुंडली में सूर्य 5 नंबर अंक पर किसी भी भाव में लिखा हुआ है तो वर्तमान में 16 अगस्त से गुरु की दृष्टि सूर्य पर पड़ेगी। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली में भी गोचर स्थिति देखेंगे तो सूर्य गुरु आमने सामने रहेंगे। गुरु सूर्य को देखेगा, सूर्य गुरु को देखेगा और यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। और समय कहाँ तक मानकर चलें, 16 अगस्त से 14 सितंबर तक। इस समय में विवाह के योग बनेंगे किनके, एक स्थिति और बता रहा हूँ, उसको भी समझें आगे। जिनकी कुंडली में पहली स्थिति, जिनकी कुंडली में लग्न कुंडली देखनी है डी वन चार्ट, उसमें 5 नंबर पर सूर्य जिनकी कुंडली में लिखा हुआ है उनके लिए यह एक महीना काफ़ी अच्छा रहेगा, 16 अगस्त से 14 सितंबर तक। दूसरी स्थिति, यदि ऐसी योग वाली स्थिति आपकी कुंडली में नहीं बन रही है तब आप अब खोलें डी नाइन चार्ट, नवमांश कुंडली। आप अपनी नवमांश कुंडली में यह देखें कि सूर्य कहीं 5 नंबर सिंह राशि पर तो नहीं, तो नवमांश कुंडली में भी यही स्थिति देखनी है आपको। यदि आपकी नवमांश कुंडली में सूर्य 5 नंबर सिंह राशि पर है तब भी यह एक महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इस प्रकार का योग अनेकों कुंडलियों में बन सकता है और हो सकता है आपकी कुंडली में भी बन रहा हो, बस प्रयास करना है। और इस समय में रक्षाबंधन का यह जो पर्व है यह भी आएगा, तो त्योहार पर भी ध्यान देना है, लेकिन यदि कहीं से रिश्ता आता है तो उस पर भी ध्यान अवश्य देना है। बहुत सी बार घर में कोई फंक्शन है, त्योहार है, उस कारण से भी हम कोई योग बनता है तो उसे टाल देते हैं, लेकिन इस योग का लाभ उठाएं, क्योंकि यह बहुत बड़ी समस्या है कि बच्चों की शादी नहीं हो रही है, उसकी उम्र 30 साल हो गई, 32 साल हो गई। तो जिनका जन्म 16 अगस्त से 16 सितंबर के बीच में है उनके लिए 16 अगस्त से 14 सितंबर तक का समय काफ़ी अच्छा रहेगा। 14 सितंबर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि, क्योंकि गुरु जो है वह 14 सितंबर को फिर मकर राशि पर चला जाएगा, तो फिर उसके बाद में फिर 2 दिन और हैं, लेकिन वे काम के नहीं, लेकिन जन्म समय पूरा ले सकते हैं। आपकी कुंडली में 5 नंबर अंक पर सूर्य है तो यह समय अच्छा है। और नवमांश कुंडली में भी सूर्य यदि लग्न कुंडली में 5 नंबर पर नहीं है, लेकिन नवमांश कुंडली में भी 5 नंबर पर है, तब भी यह योग अवश्य बनेगा। तो इन दोनों स्थितियों को देखना है कुंडली में। गोचर में इस प्रकार से भी सूर्य की स्थिति देखते हैं और ज्योतिष शास्त्र में लिखा है कि गोचर का सूर्य जो है उसका दृष्टि संबंध यदि गोचर गुरु से हो जाए, गुरु सूर्य का आपस में दृष्टि संबंध हो जाए, तब भी शुभ योग कारक होता है और आपकी कुंडली में भी इस प्रकार की स्थितियां बनती है तो वे लाभकारी होती है। सूर्य का सीधा असर आपकी आत्मा पर पड़ता है और सूर्य पर गुरु की दृष्टि है तो यह काफ़ी अच्छी स्थिति होती है। इस प्रकार की स्थिति पर भी ध्यान अवश्य दें और इस योग को आप ना चूकें। और यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे शेयर भी अवश्य करें ताकि और भी लोग लाभान्वित हो सकें। ध्यान रखें, वापस तारीख बता देता हूँ, 16 अगस्त से 14 सितंबर के बीच में यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। जिनकी कुंडली में, लग्न कुंडली में और नवमांश कुंडली में 5 नंबर सिंह राशि वाली सूर्य की स्थिति है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।